ओम स्रीगनेशाय नमदूस्तों गणपती समधान यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं दस चुलाई सनिवार आज के धनुरासी के देनिक रासी फल्गे बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको साथान रहना होगा और साथ ही इनका बिजनेश और वेवसाय कैसा रहेगा कैरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्मून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाई भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे सुरू करने से पहले मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस दिन पर नई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिशन की बेल को भी दबाई जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं मेहत्मून वीडियो पहुँच सके तो चलिए दोस्तो बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पोजिट्यू रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके विफसाय और गेरियर के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है आज आप अपनी दिन चरिया को विवस्तित करने में सफल रहेंगे आपका मन पिरसनता और उत्सा से भरा रहेगा आज आफिस में आपके कारियों की भी तारिफ होगी इससे आपका मन पिरसन रहेगा और आपके कारिय सफलता पूरवक पूरे हो जाएगे आज आर्तिक लाव होने के कारण आपका तनाव दूर होगा आपके पुराने रुके हुए कारिये पूरे होंगे दोस्तो गिरे नक्षत्रों के मताबिक सफरता आज आपके कदम चूमेगी सामके समय तक कोई रुका हुआ काम बनने की उम्मीद है आपके सी पुराने बंद पड़े कारुबार को दोबारा शुरू करने का विचार विमर्स कर सकते हैं दोस्तो आपके लिए क्या नेगटिव रहेगा आज नकारात्मक्ता और नकारात्मक विचारों से आपको धूर रहना होगा अपनी नकारात्मक सोच से भचें इससे आपका मनोबल कम हो सकता है इसलिए आपने पिचारों में सकारात मुक्ता बनाए रखें और पिता की सियत को लेकर भी आज आपकी इंतित हो सकते हैं दोस्तों आपका व्यापार कैसा रहेगा आज रुकावा धन प्राप्त होने के योग बन रहे हैं लेकिन इसके लिए आपको लगातार प्रियासरत रहना पड़ेगा कारोबार में आज सफलता के योग रहेंगे आर्तिक नजरिये से भी आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा लकडी का कारोबार करने वाले व्यापारियों की बिक्री में इजाफा होगा व्यापारियों की बिक्री बढ़ेगी जिससे मुनाफा भी होगा यूआव और विद्यार्तियों के लिए यह दिन सामान्य रहेगा दोस्तों आपका घर परिवार कैसा रहेगा अपने पिता की बातों का आप सम्मान करें आपकी राय एहम है सभी पक्षों पर सोच विचार कर ही अपनी बात रखें घर परिवार में एविवायतों के रिष्टे की बात हो सकते है घर में को मांगली कारेकरम की योजना भी बन सकती है माता दुआरा कोई सुक्राप्त हो सकता है घर परिवार में खुश्या रहेंगी और पती पतनी में कोई मीठी नौक जोग भी हो सकती है इससे आपके प्रेम संबन्द और मजबूत हो जाएंगे बुजूर्गों और बच्चों के स्वास्त का दियान रखें आपकी लव लाइफ कैसे रहेगी दोस्तो प्रेमी प्रेमिकाओं के लिए ये दिन काफी सायम बरतने के हैं नहीं तो समाज में ऐसे रिष्टों से बदनामी हो जाएगी धंपते जीवन सफल रहेगा और धंपते जीवन में काफी खुश्या भी रहेंगी दोस्तो आपका स्वास्त कैसे रहेगा करें और पीपल को सुबह या साम को जहलर पित करें और इसके साथ ही 108 बार इस मंत्र का जाप करें ओम से शनिश्चिराइनमा ओम से शनिश्चिराइनमा दोस्तो आइसा करने से आपकी सभी मनों कामने सिग्र पूरी होंगी आपको सनी दिव का सिवाद प्रापको कमेंट में जे सनी दिव से लिखें धन्यवाद दोस्तो आपका दिन सुबह और मंगल में हो